मेरे प्यारे दोस्तों, इस चैनल में आप सभी का स्वागत करते हैं। इस वीडियो में रीजनिंग का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप लोग को बहुत ही हेल्पफुल होगा। देखिए दोस्तों, question number one, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं? देखिए, नाइन के साथ सेवेंटी टू का जो रिलेशन होगा फाइव के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। अगर नाइन का हम स्क्वायर करते हैं कितना होगा? Eighty one. एट्टी वन से अगर हम इसी नाइन को माइनस करते हैं दोस्तों कितना होगा? सेवेंटी टू, जो हमारा ये वाला है। सेम ऐसे ही फाइव का स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करने में होता है ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव से अगर हम इस वाले फाइव को माइनस करते हैं दोस्तों कितना होगा? ट्वेंटी, जो हमारा ऑप्शन बी है। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन मार्क की जगह पर चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं? नाइन के साथ नाइन्टी का जो रिलेशन होगा सिक्स के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। अगर नाइन का हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होता है? Eighty one. एट्टी वन के साथ अगर इसी नाइन को हम प्लस करते हैं कितना होगा? नाइन्टी, जो हमारा ये वाला निकल गया। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। सिक्स का स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करने में कितना होगा? Thirty six. थर्टी सिक्स के साथ इसी सिक्स को प्लस करेंगे, प्लस करने में कितना होगा? फोर्टी टू, जो हमारा ऑप्शन ए है। Question number three, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं? देखिए, ट्वेल्व के साथ वन सिक्सटी नाइन का जो रिलेशन होगा एट के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। ट्वेल्व के साथ अगर हम वन प्लस करते हैं दोस्तों कितना होता है? थर्टीन। इसी थर्टीन का अगर हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होगा? वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन, जो हमारा ये वाला दिया है। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे। एट का साथ वन प्लस करेंगे, प्लस करने में कितना होगा? नाइन। इसी नाइन का अगर हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होगा? एट्टी वन, जो हमारा ऑप्शन ए है। Question number four, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं? देखिए, एट्टी थ्री के साथ ट्वेंटी फाइव का जो रिलेशन होगा ट्वेंटी वन के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। एट से अगर हम थ्री माइनस करते हैं दोस्तों कितना होता है? फाइव। इसी फाइव का अगर हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होगा? ट्वेंटी फाइव। सेम ऐसे ही टू से अगर हम वन माइनस करते हैं दोस्तों वन होता है। इसी वन का अगर हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होता है? वन, जो हमारा ऑप्शन बी है।
Question number five, question mark के जगह पर इन चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं? देखिए सिक्सटी नाइन के साथ थर्टी नाइन का जो रिलेशन होगा सेवेंटी सिक्स के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। इस दोनों नंबर को अगर आपस में इंटू करते हैं सिक्स इंटू नाइन दोस्तों कितना होता है? फिफ्टी फोर। अगर इस दोनों को आपस में प्लस करते हैं सिक्स प्लस नाइन कितना होता है? फिफ्टीन। इससे अगर इसको माइनस करते <clears throat> इससे अगर इसको माइनस करते हैं तो नाइन होता है, इससे माइनस करने में थ्री, जो हमारा ये वाला निकल गया। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे, इस दोनों नंबर को इंटू करेंगे, इंटू करने में कितना होगा? फोर्टी टू। इस दोनों नंबर को प्लस करेंगे, प्लस करने में कितना होगा? दोनों नंबर को प्लस करने में कितना होगा? थर्टीन। माइनस करने में कितना होगा दोस्तों? नाइन टू, मतलब ट्वेंटी नाइन, जो हमारा ऑप्शन बी है। देखिए दोस्तों question number six, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं? देखिए सिक्सटीन के साथ वन हंड्रेड ट्वेंटी एट का जो रिलेशन होगा एट के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। अगर सिक्सटीन का हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होता है? Two hundred fifty six. Two hundred fifty six को अगर हम टू से डिवाइड करते हैं वन हंड्रेड ट्वेंटी एट होता है, जो हमारा ये वाला आ गया। सेम ऐसे ही टेन का हम स्क्वायर करेंगे, टेन का स्क्वायर करने में होगा हंड्रेड। हंड्रेड को अगर हम टू से डिवाइड करते हैं दोस्तों कितना होगा? फिफ्टी, जो हमारा ऑप्शन ए है। Question number seven, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं? देखिए ट्वेंटी फाइव के साथ थर्टीन का जो रिलेशन होगा सिक्सटीन के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। ट्वेंटी फाइव का अगर हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होता है? Six hundred twenty five. Six hundred twenty five के तीनों डिजिट को अगर हम आपस में प्लस करते हैं दोस्तों, प्लस करने में कितना होगा? थर्टीन, जो हमारा ये वाला आ गया। सेम ऐसे ही सिक्सटीन का हम स्क्वायर करेंगे, सिक्सटीन का स्क्वायर होता है two hundred fifty six. Two hundred fifty six के तीनों डिजिट को आपस में प्लस करेंगे, प्लस करने में कितना होगा? थर्टीन, जो हमारा ऑप्शन ए है। Question number eight, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है। देखिए सेवेंटी टू के साथ एटीन का जो रिलेशन होगा फिफ्टी सिक्स के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। सेवेंटी टू के दोनों डिजिट को अगर हम आपस में प्लस करते हैं दोस्तों कितना होता है? नाइन। नाइन के साथ अगर हम टू इंटू करते हैं दोस्तों कितना होगा?
एटीन, जो हमारा ये वाला निकल गया। सेम इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे, इस दोनों नंबर को प्लस करेंगे, प्लस करने में कितना होगा इलेवन, इलेवन के साथ हम टू इंटू करेंगे क्योंकि यहाँ पर भी किए थे, टू इंटू करने में कितना होगा ट्वेंटी टू, जो हमारा ऑप्शन बी है। Question number nine, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है, कैसे निकाल सकते हैं। देखिए थर्टी टू के साथ थर्टी सिक्स का जो रिलेशन होगा ट्वेंटी फोर के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। थर्टी टू के दोनों डिजिट को अगर हम आपस में इंटू करते हैं, इंटू करने में सिक्स होता है, इसी सिक्स का अगर हम स्क्वायर करें दोस्तों कितना होगा थर्टी सिक्स। सेम ऐसे इस दोनों को इंटू करेंगे, इंटू करने में कितना होगा एट होगा, इसी एट का अगर हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होता है सिक्सटी फोर, जो हमारा ऑप्शन डी है। Question number ten, question mark के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है, कैसे निकाल सकते हैं। देखिए टू हंड्रेड ट्वेंटी वन के साथ ट्वेंटी फाइव का जो रिलेशन होगा फोर हंड्रेड फोर्टी वन के साथ क्वेश्चन मार्क का सेम होगा। तो फिर कौन सा लॉजिक अप्लाई होता है, तीनों नंबर को अगर हम प्लस करते हैं दोस्तों, प्लस करने में कितना होगा फाइव, इसी फाइव का अगर हम स्क्वायर करते हैं, स्क्वायर करने में कितना होगा ट्वेंटी फाइव, जो हमारा ये वाला निकल गया। इसी लॉजिक यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे, four plus four plus one करने में कितना होगा नाइन, इसी नाइन का अगर हम स्क्वायर करते हैं दोस्तों कितना होगा एट्टी वन, जो हमारा ऑप्शन बी है। देखिए दोस्तों ये सीरीज का साम है, क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है, कैसे निकाल सकते हैं। देखिए पहले मैं लिख लेता हूँ। देखिए दोस्तों पहले वाला नंबर से अगर हम फोर प्लस करते हैं, फोर प्लस करने में ट्वेंटी वन होता है, इसके बाद ट्वेंटी वन के साथ अगर हम टू प्लस करते हैं दोस्तों कितना होता है ट्वेंटी थ्री, जो हमारा अगला नंबर आ गया। इसके साथ अगर हम फोर प्लस करते हैं ट्वेंटी सेवन, इसके साथ टू प्लस करेंगे तो आएगा कितना ट्वेंटी नाइन, इसके साथ फोर प्लस करेंगे तो कितना होगा थर्टी थ्री, इसके साथ अगर हम टू प्लस करेंगे तो कितना होगा थर्टी फाइव। मतलब अगला नंबर देखिए ज़रा ध्यान से देखिएगा तो मालूम पड़ेगा four two four two four two, मतलब टू का बदला अगला नंबर कौन सा आएगा फोर आएगा। तो अगर थर्टी फाइव के साथ अगर हम फोर प्लस करते हैं दोस्तों कितना होता है थर्टी नाइन, जो हमारा ऑप्शन डी है।
ट्वेल्व क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है, कैसे निकाल सकते हैं। देखिए पहले लिख लेता हूँ मैं सिक्स इलेवन। देखिए सिक्स के साथ अगर हम फाइव प्लस करते हैं, प्लस करने में इलेवन होता है। फाइव के बाद अगला ऑड नंबर क्या आता है, सेवन आता है, प्लस करने में कितना होता है एटीन, जो हमारा ये हो गया। एटीन के साथ सेवन का अगला नंबर कौन सा आता है, नाइन। नाइन प्लस करने में कितना होगा ट्वेंटी सेवन। नाइन का अगला ऑड नंबर क्या आता है, इलेवन आता है, प्लस करने में कितना होगा थर्टी एट। थर्टी एट के साथ अगला ऑड नंबर कौन सा है, थर्टीन है, प्लस करने में कितना होगा दोस्तों फिफ्टी वन, जो हमारा ऑप्शन ए है। देखिए दोस्तों ये सीरीज का सम है। देखिए दोस्तों ये सीरीज का सम है। क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है, कैसे निकाल सकते हैं, कौन सा लॉजिक अप्लाई होता है। देखिए पहले मैं नंबर लिख लेता हूँ, सारे नंबर। अगर इसको हम टू से डिवाइड करते हैं और वन प्लस करते हैं, टू से डिवाइड करने में होगा नाइन, नाइन के साथ अगर हम वन प्लस करते हैं दोस्तों कितना होता है टेन। देखिए आ गया। सेम ऐसे ही टू से डिवाइड करेंगे और वन प्लस करेंगे, टेन को टू से डिवाइड करने में होगा फाइव और वन प्लस करना है ये वाला वन, तो कितना होगा सिक्स, जो हमारा ये वाला आ गया। सेम ऐसे ही सिक्स को हम टू से डिवाइड करेंगे और वन प्लस करेंगे, टू से डिवाइड करने में थ्री होगा और वन प्लस करने में कितना होगा दोस्तों फोर। इसको हम टू से डिवाइड करेंगे और वन प्लस करेंगे तो डिवाइड करने में होगा टू और वन प्लस करने में थ्री, जो हमारा ऑप्शन सी होगा। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करेंगे। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन मार्क के जगह पर इस चार ऑप्शन से कौन सा होगा हमें निकालना है, कैसे निकाल सकते हैं। देखिए इसको और इसको प्लस करते हैं अगर वन प्लस टू करने में कितना होगा थ्री, जो हमारा ये वाला नंबर आ गया। इसको और इसको प्लस करते हैं तो कितना होगा टू प्लस थ्री करने में फाइव। सेम ऐसे इसको और इसको प्लस करेंगे, थ्री प्लस फाइव कितना आता है एट, जो ये वाला आ गया। सेम ऐसे इसको और इसको प्लस करेंगे, एट प्लस फाइव तो कितना आता है थर्टीन। तो इस इसको और इसको प्लस करेंगे, एट प्लस थर्टीन करने में कितना होगा दोस्तों ट्वेंटी वन, कितना होगा ट्वेंटी वन। इसको और इसको प्लस करेंगे तो क्वेश्चन मार्क के जगह पर कौन सा नंबर होगा आ जाएगा थर्टीन प्लस ट्वेंटी वन करने में कितना होगा दोस्तों थर्टी फोर, जो हमारा ऑप्शन बी है। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद जय भारत।